भी ऑनलाइन बिल जमा करने के लिए अपने ca number पता करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में हम आपको डिटेल से बताने वाले हैं कि आप भी घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से अपने ca number किस तरह से पता कर सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, जब आपके घर पर बिजली का बिल आता है तो उसमें आपको ca number देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा, ये एक बिजली का बिल है B S E S Yamuna power limited का। इसमें देखिएगा आपको आपका कितना सेक्शन लोड है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ पावर फैक्टर, पोल नंबर कितना है उसकी भी जानकारी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ यहाँ पर देखिएगा आपको आपने कितना यूनिट यूज किया है बिजली का, उसकी रीडिंग, मीटर रीडिंग आपकी किस तारीख को हुई है वो डेट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। कितनी रीडिंग है और कितने यूनिट आए हैं वो ये भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप देखिएगा आपको कौन-कौन सी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, इसकी पूरी जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। यहाँ पर देखिएगा सबसे ऊपर आपको ca number देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप इस बिजली के बिल से अपने ca number पता कर सकते हैं और इस ca number के द्वारा आप आसानी से गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम के द्वारा आसानी से अपना बिजली का बिल भी आप जमा करवा सकते हैं। इसी के साथ यहाँ पर देखिएगा आपकी सप्लाई कौन सी है, मीटर टाइप आपका कौन सा है, उसकी भी जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। और अगर आप चाहते हैं अपने बिल के नंबर पता करना भी, तो भी आप यहाँ से अपने बिजली के बिल नंबर भी आप यहाँ से पता कर सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर देखिएगा इसी Bijli Bill में आपको कस्टमर केयर सेंटर नंबर भी यानी ग्राहक सेवा केंद्र का नंबर भी देखने को मिल जाएगा। यहाँ से भी आप बात करके भी अपने ca number, bill number की आदि की जानकारी भी आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और इस वीडियो को देखने के बाद आप भी आसानी से अपने Bijli Bill के ca number पता कर पाएंगे। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा। जय हिंद, जय भारत।